दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। कल realme ने realme 6 Pro यूजर्स के लिए Android 11 open beta application form release किया, जिसमें बहुत सारे यूजर्स ने फॉर्म को अप्लाई किया है। अगर आप उन यूजर्स में से हैं जिन्होंने अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो एप्लीकेशन फॉर्म अब भी ओपन है, आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे उसी एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में कि जिन यूजर्स ने अप्लाई किया है उनका अभी तक under review हो रहा है, कितना परसेंट चांसेस है कि उनका एप्लीकेशन अप्रूव होगा, अपडेट कब तक मिलेगी, सारे डाउट आपके क्लियर करेंगे आज की इस वीडियो में, इसलिए ध्यान से वीडियो को देखिए। सबसे पहले बात करते हैं कि Android 11 early access open beta की सीट कितनी थी। तो यहाँ पर सीट्स जो है वो अनलिमिटेड थी, कल दिन भर ओपन थी और अब भी ओपन है, यानी कि सीट्स की कोई यहाँ पर लिमिट नहीं है, जो यूजर्स चाहे वो अप्लाई कर सकता है। अप्लाई करने के जस्ट तुरंत बाद आपको एप्लीकेशन जो है यहाँ पर under review शो होगा। आप चाहे तो एप्लीकेशन एग्जिट भी कर सकते हैं, कैंसिल एप्लीकेशन करके, और फिर से आप चाहे तो अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने कैंसिल कर दिया और फिर से ओपन बीटा अभी अवेलेबल है, मैं यहाँ से अप्लाई कर लूँगा। तो सवाल यहाँ पर यह है कि एप्लीकेशन जो है वो अप्रूव कब होगी। तो अप्रूव दोस्तों चूंकि दिन भर का वक्त दिया, आज भी ओपन है तो आज तो अप्रूव होने चाहिए शाम तक। अगर अप्रूव नहीं होती है तो कल अप्रूव होगा एप्लीकेशन। अब कितना चांसेस है आपके एप्लीकेशन के अप्रूव होने के या reject होने के? तो दोस्तों ओपन बीटा एप्लीकेशन यहाँ पर जब ओपन होती है तो इसमें application reject होती ही नहीं है, सारे के सारे एप्लीकेशन को अप्रूव किए जाते हैं। जब शुरू शुरू में अर्ली एक्सेस आती है तो वहाँ पर जो है application reject किए जाते हैं, चूँकि ज़्यादा यूज़ को नहीं दिया जाता है, चूँकि वहाँ पर हो सकता है कोई मेजर प्रॉब्लम आ जाए अगर उस सॉफ्टवेयर में, चूँकि बीटा टेस्टिंग है तो ऐसे में बहुत सारे यूजर्स को परेशानी हो सकती है, इसीलिए लिमिटेड यूजर्स को देना होता है, तो वहाँ पर ना एप्लीकेशन जो है reject हो जाती है। लेकिन यहाँ पर आपके application reject नहीं होने वाले हैं, एप्लीकेशन आज या फिर कल अप्रूव होने हैं और अपडेट मिलेंगे आपको कल शाम तक या फिर परसों अपडेट आपको 100% मिल जाएगा। अब ये अपडेट आपको करना चाहिए या फिर नहीं, सबसे बड़ी ये प्रॉब्लम है कि अपडेट करना चाहिए या फिर नहीं दोस्तों। तो अपडेट जो है आप कर सकते हैं, अर्ली एक्सेस एप्लीकेशन नहीं है, ये ओपन बीटा है, यानी कि इसके बाद स्टेबल अपडेट आने वाली है, तो बग्स बहुत कम मिलेंगे चूंकि अब तक पाँच से छः बार टेस्ट किया जा चुका है इस फर्मवेयर को। तो फाइनली जो है आप कर सकते हैं यहाँ पर अपडेट, लेकिन दिक्कत क्या आएगी android 11 के अपडेट के बाद वो मैं आपको बता दूं, चूंकि मैंने अपडेट किया है। कोई भी मोडेड एप्लीकेशन अगर आप यूज़ करते हैं, यानी कि हैक किया हुआ एप्लीकेशन प्रो वर्जन वाला, तो आपका ऑटोमेटिक एग्जिट होगा या फिर रन नहीं करेगा, ब्लैंक स्क्रीन आ जाएगी। अगर आप कोई और एप्लीकेशन यूज़ करते हैं तो ऑटोमेटिक एग्जिट की प्रॉब्लम हो रही है और आपके एंड्रॉयड के जो डाटा फोल्डर है, एंड्रॉयड फोल्डर में डाटा वो आपको डायरेक्टली आप शो नहीं करेंगे, हालांकि कुछ एप्लीकेशंस की मदद से आप उसे यूज़ कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पर android 11 में ना सिक्योरिटी पे ज़्यादा ध्यान दिया गया है गूगल की तरफ से, और मैं तो यहाँ पे रिकमेंड करूँगा कि अगर आप मोडेड एप्लीकेशन ज़्यादा यूज़ करते हैं तो इस एप्लीकेशन फॉर्म को अभी reject कर दीजिए या फिर आप अपडेट करिए ही नहीं। जी हाँ दोस्तों, अब मोडेड एप्लीकेशंस के लिए है, चूँकि सिक्योरिटी पे ज़्यादा ध्यान दिया गया है और धीरे धीरे एंड्रॉयड जो है सिक्योर होते जा रहा है, तो परेशानी आ रही है। मैंने यहाँ पे डाउनग्रेड किया है अपने फ़ोन को अपग्रेड करने के बाद, चूँकि मुझे बहुत सारी परेशानी आ रही थी। तो बस ओवरऑल यही डाउट क्लियर करने के लिए ना मैंने ये वीडियो बनाया है। उम्मीद है कि आपके सारे डाउट्स अब क्लियर हो चुके होंगे। फिर भी कोई डाउट है तो टेलीग्राम पे मिलिए या फिर वीडियो के नीचे कमेंट करिए, हम ज़रूर आपकी हेल्प करेंगे। आज के वीडियो से इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त, थैंक यू.